Hello Everybody, Welcome to Total English Students, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम grammar के जो basic concept पे बात कर रहे हैं उसके third part पे हम आज जाएंगे Basic concept of grammar के third part में इस part में हम बात करने वाले हैं grammar के सबसे important में से एक topic के बारे में जो की है subject or predicate Friends, हम जो grammar पढ़ते हैं वो sentence को निर्मान करने के लिए पढ़ते हैं वाक्ति को कैसे बना है sentence formation किस तरह से किया जाए और sentence का जो सबसे main अंग होता है वो होता subject or predicate इसलिए subject or predicate के concept को समझना बहुत अधिक जरूरी हो जाता है इससे हम आगे आने वाले topics जैसे कि phrase, clause वगेरा वगेरा यह सब भी बहुत अच्छे से command इससे हम पा लेते हैं तो चलिए आए इससे हम टकलते हैं So friends, subject and predicate के concept को समझने के लिए सबसे पहले जाना जरूरी है sentence क्या होता है क्योंकि जो word के होता है, उसी के जो uns होते हैं, उसे हम कहते है subject और predicate subject and predicate are the two parts of a sentence So first of all, we will understand what is a sentence sentence क्या है? यह एक group of words है एक group of words, सब्दों का समुह जिसे arrange किया गया, जिसे सजाया गया है साथ में, together to make complete sense जिसका कि कोई अर्थ बनता हो देखिए हमारे पास एक group of words है fly, birds, the, in, air यह group of words है, इसे सजाया गया है पर क्या इसका कोई अर्थ बन रहा है? क्या इसका कोई meaning बन रहा है? fly, birds, the, in, air बिल्कुल भी नहीं बन रहा है लेकिन अगर हम इसे धंक ते सजाये birds को पहले ले आए, फिर fly को ले आए, फिर in को, फिर the को, फिर air को तो क्या होगा? birds fly in the air पक्षी आकास में उड़ते हैं मतलब इसका एक अर्थ निकल के आ रहा है इसका एक complete sense बन रहा है इसलिए यह एक sentence है लेकिन इसे हम sentence नहीं कह सकते है कहने का मतलब कोई भी group of words sentence नहीं होता है उसका एक अर्थ होना चाहिए तभी वो sentence का लाएगा चलिए अब sentence को समझ चुके है sentence के आगे अब हम देखते subject और predicate होता क्या है subject इसके लिए हम इन दो examples को देखेंगे his father gave him a car उसके पिता ने उसे एक कार दी तो इस sentence में हम किसके बारे में बात कर रहे हैं ये जानते हैं हम किसी के पिता के बारे में बात कर रहे हैं तो जिस विशय पर हम बात कर रहे हैं वो विशय हमारा हो जाता है subject ये हमारा हो जाएगा subject और उस विशे के बारे में अगर हमें कोई जानकारी दी जा रही है या वो कौन सा कारे कररा है वो कौन सा वर्क कररा है तो उसे हम कहेंगे predicate यह हो गया subject और यह हो गया predicate अगला example देखते हैं रोहिज शर्मा is a wonderful batsman रोई सर्मा एक बहुत बढ़िया बल्लेबाज है तो यहाँ पर इस sentence में हम बात किसकी कर रहे है बल्लेबाज की बात कर रहे है नहीं, हम यहाँ पर रोई सर्मा की बात कर रहे है मतलब रोई सर्मा हो जाएगा हमारा subject और रोई सर्मा के बारे में क्या कहा जा रहा है। कहा जा रहा है कि वो एक बहुत बढ़िया बल्लेबाज है। इसलिए ये हो जाएगा graduate. तो subject और predicate यही होता है, subject वो विशय होता है, वो नाम होता है या वो वस्तु होती है, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, और predicate वो होता है, subject अगर कोई काम को कर रहा है, या subject के बारे में कोई हमें information दिया जा रहा है, वो कोई काम को कर रहा है, तो वो कहलाता है predicate, अब हम ब पार्ट के बारे में, subject के भी कुछ parts होते हैं और predicate के भी कुछ parts होते हैं, सिर्फ चापाँ चेग्जाम्पल के through हम समझेंगे और उसके concept को पूरी तरह से आज clear कर देंगे हम ये जान लेते हैं कि subject और predicate की पहचान करने का सबसे आसान तरीका कौन सा है क्योंकि अक्सर जो questions पूछे जाते हैं, वो इस तरह से रहते हैं कि आपको एक sentence दिया रहेगा और आपको बताना रहेगा कि subject कौन सा है और predicate कौन सा है, मतलब आपको identify करना है आपको इसमें divide करना है कि that this particular part is subject and the particular part is predicate इसको जानने का एक best तरीका बता रहा हो, इससे आपको कभी mistake नहीं होगा सबसे पहला को करना क्या है, आपको predicate को खोजना है या फिर subject को खोजना है तो बाकी का जो बत गया वो खुद मिल जाएगा तो सबसे पहली बात है subject, subject के बारे में क्या बोला गया वो कोई विशेवस्तू है, विशेवस्तू यहाँ पर देखिए पैरा sentence में क्या है जो बड़ा, भूखा, हरा क्रोकोडाइल है, जो क्रोकोडाइल है, वो ड्रैग, मतलब खीचते हुए, थसीचते हुए, क्या कर रहा है एक डियर को, एक हिरन को लेते आ रहा है नदी के किनारे से मतलब अब इस पूरे sentence में एक क्रोकोडाइल की बात हो रही है, क्रोकोडाइल काम करने वाला है, जो काम करने वाला होता है उसे हम सब्जेक कहते हैं, इसका मतलब सब्जेक तो अइदेंटिफाई हो चुका है हमारा предicate को identify करने का सबसे best तरीका क्या है सबसे best तरीका है कि हम इसे खोजे verb को किसी sentence में verb को खोजे क्योंकि जो predicate होता है उसमें हमेशा verb हमेशा मिला हुआ होता है अगर verb आपको मिल जाएगा मतलब की predicate भी मिल गया Let's see crocodile dragged the deer crocodile ने deer को खीचा खीचा मतलब कोई काम किया, कोई काम किया मतलब drag is a verb, so drag is a verb, so drag the deer from the river bank, मतलब यहां जो verb है, यहां से लेकर यहां तक का part क्या हो गया, प्रेडिकेट हो गया, यह प्रेडिकेट हो गया, मतलब बागी का बचावा part subject हो गया, यहां से यहां तक subject हो गया, इसी चीज़ को हम फिर से ट्राइ करते हैं, few cricketers do not play in the IPL, कुछ cricketer ऐसे हैं, जो IPL में नहीं खेलते हैं, यहां पर कुछ verb निख रहा है क्या, कोई verb निख रहा है, हाँ बिल्कुल, play, play is a verb, play is a verb, मतलब अभी हमने क्या कहा, कि verb अगर मिल जाए, वर्ब अगर मिल जाए, तो वो क्या हो जाएगा, वो प्रेडिकेट हो जाएगा, so not play in IPL, क्या हो जाएगा, प्रेडिकेट हो जाएगा, और few cricketers, few cricketers क्या हो जाएगा, जो बच गया, वो subject हो जाएगा, फिर से ट्राइ करते हैं, रवी and नितिन are good friends, अब यहां पर कोई main verb नहीं है, रवी and नितिन को ठीक से नहीं पता है, तो आई वाले बटन पर दबा के देख सकते हैं, इस पर वीडियो एक बनाए गई है, जिस पर auxiliary verbs के बारे मच्छे सम्झाया गया, कौन-कौन से auxiliary verbs होते हैं, तो यहां पर एक auxiliary verb है, तो यह वाला पार्ट वर्ब है, मतलब यह वाला पार्ट हमारा प्रेडिकेट है, यह जो प्रेडिकेट है, मतलब जो बाकी बच गया वो subject है, फिर से ट्राइ करते हैं, नरेश लिफ्स इन मुंबई and speaks मराठी, यहां पर फिर से वर्ब को खोचते हैं, नरेश लिफ्स, लिफ्स वर्ब, इन मुंबई and speaks, speaks एक और वर्ब, अच्छी बात है, दो वर्ब है, दोनों वर्ब मिल गए, तो दोनों यह हो जाएगा हमारा प्रेडिकेट, जो बच गया वो हो गया, नरेश, तो आपने देखा कैसे हमने वर्ब को खोच के प्रेडिकेट का पता लगाया, प्रेडिकेट ज जासता है, जैसे कि पहरा सेंटेंस है, the big, hungry, green crocodile, यहाँ पर crocodile, सिर्फ crocodile तो नहीं लिखा गया है, उसके बारे में कितनी अलग-अलग बाते बताएगा है, कि वो crocodile बड़ा है, हरा है, green है, मतलब additional information दिया गया है, तो अगर किसी subject के बारे में कुछ description दिया गया हो, कुछ description दिय गया हो, अगर ऐसा किया गया हो, तो उसे हम कहते हैं complete subject, तो मतलब यह हो जाएगा हमारा complete subject, complete subject का एक part है, उसे हम complete subject कहते है, मतलब अगर subject का कुछ description दिया गया हो, जैसे कि यहाँ पर few cricketers, कुछ cricketers की बात हो रही है, एक cricketer नहीं बुला गया है, all cricketers नहीं बुला गया है कुछ क्रिकेटर सिर्फ है जो IPL नहीं खेलते हैं मतलब कुछ क्रिकेटर यहां स्पेसिफाई किया गया है मतलब this is the description यह इसका वीवरन है यहाँ पर कोलकोडाल का वीवरन था कि वो बड़ा है, हरा है, ग्रीन है और हंग्री है और यहाँ पर क्रिकेटर की बात की गई है क्रिकेटर कुछ है तो यह कौन सा सब्जेक्ट हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा कम्प्लीट सब्जेक्ट क्यों हो जाएगा कम्प्लीट सब्जेक्ट और यह भी हो जाएगा अब देखते हैं और एक सब्जेक्ट और प्रेडिकेट का दूसरा पार्ट रवी और नितिन और गुड़ फ्रेंड यहाँ पर हम क्या एक जन की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो रवी और नितिन दोनों की बात कर रहे हैं तो रवी भी सबजेक्ट है, नितिन भी सबजेक्ट है तो ये कैसे होगिया, दो सबजेक्ट हो गए हाँ, एक सेंटेंज मेν दो भी हो सकते हैं, दो से जाधा भी हो सकते हैं, तो रवी अनितिन, इट मेंज we have two subjects, तो अगर दो सबजेक्ट मील जाएं, जिसे की कोई कंज़ंग जो compound word होता है, compound का मतलग ही होता है, दो या दो से अधिक कीजों से जो मिलकर बनता है, उसे हम compound कहते है, so this is compound subject, our good friends, this is the predicate, अब देखते है, compound predicate क्या होता है, compound predicate, नरेश, lives in Mumbai and speaks Marathi, यहाँ पर देखिए, एक काम हो रहा है, वो मुंबई मेराता है, दूसरा काम हो रहा है, वो Mar जाठी बोलता है, मतलग यहाँ पर एक verb है, यहाँ पर दो verb है, जैसे यहाँ पर दो subject मिल गए थे, वो इसे यहाँ पर दो verb मिल गए, तो अगर दो या दो से जादा verb एक जगा मिल जाए, किसी predicate में, समझ जाईए, और वो किसी conjunction से जुड़े हुए हो, जैसे यहाँ पर conjunction से क्या कहेंगे, यह क्या हो जागा compound predicate, यह हो जागा compound subject, यह हो जागा compound predicate, यह हो जागा complete subject, यह हो जागा complete predicate, तो अज में आ गया, complete subject क्या होता है, compound subject क्या होता है, और complete predicate क्या होता है, यह आखरी sentence यह आपके लिए है, इसे आपको करना है, sentence को पढ़ दे रहा हूँ, the lazy old man ran very आपको बताना है कि यह क्या कोई compound subject है, या कोई compound verb है, प्रेडिकेट है, चलिए देखते हैं, the lazy old man, ran very fast, किसकी बात हो रही है यहाँ पर, सोचिए, man की बात हो रही है, इंसान की बात हो रही है, man है, चलिए man मिल गया, सबसे पहले तो हम identify करते हैं कि इसमें subject कौन है, प्रेडि हमारा काम हो गिया, हमारा predicate खुज खुजा जा चुका है, this is the predicate, मतलब यह predicate है, मतलब जो बागी बत क्या हो गया, subject हो गया, subject हो गया, subject भी मिल गया, प्रेडिकेट भी मिल गया, आप ज़रा देखते हैं कि subject में यह कौन सा type का subject है, man, कौन सा man है भाई, कौन से man की बात कर की जा रही है तो lazy old man वो भुढ़ा आजमी जो lazy है वो बहुत तेज दोड़ा तो मतलब यहाँ पर किसी subject को describe किया जा रहा है description दी जा रही है मैंने बताया जब किसी subject को description दी जाती है तो वो कौन सा subject हो जाता है वो कौन सा subject हो जाता है वो हो जाता है complete subject तो यह हो जाएगा complete subject उमीद है आपको यह topic अच्छे से clear हो जाओगा तो फ्रेंट्स उमीद है आपको subject और प्रेडिकेट के सारे concept clear हो चुके है और subject और प्रेडिकेट जानने का सब्से वड़ा खायदा क्या है कि आप sentences के अलग-अलग types के बारे में अच्छे से समझ सकते है फ्रेज और clause को अच्छे से समझ सकते है तो अगर आपको यह video अच् करें कमेंट्स में बताएं कि हमें आप और कौन-कौन से topics पर जानना चाहते हैं grammar और इस चैनल को जरू से जरू सब्सक्राइब करें और अपने friends में share करें ताकि लोग जाने और इस knowledge को सब कोई बाटे थैंक्यू सो मैड